इस समय हमारा चंदरयान 3 सबसे खतरनाक स्थिती में पहुँच चुका है और इसी समय इसरो ने लेंडिंग की शुरुआत कर दी इसरो को समय से पहले ही चंदरयान 3 की लेंडिंग क्यों करवानी पड़ी आज की वीडियो में हम इसकी वज़य जानेंगे जिस जगे पर इस समय चंदरयान मौजूद है वेगयानिक इस जगे को सूसाइड पॉائिंट क्यों कहते हैं जैसे अंतकवान का गड़ क्यों कहते हैं क्योंके चांद की ये जगे सबसे खतरनाक है किसी भी स्पेस्क्राफ्ट की लेंडिंग के समय जे चरन काफी खतरनाक होता है इस समय इसरू के वेगयानिक लगातार चंद्रयान 3 पर अपनी नजरें जमाई हुए है क्यूंकि रूस के लूना 25 लांच की खबर के बाद इसरू अपना प्लैन भी शुरू करने वाला है लेकिन अब इसरू यही काम 800 किलोमीटर की उचाई से करने जा रहा है इस तरण में इसरू वेगयानिक चंद्रयान के कई और्बिट स्किप करने वाले है यानि के अब तक चंद्रयान 3 चांद की तरफ चांद के चक्कर लगाता हुआ बढ़ रहा था वहीं अब वो सीधा चांद की तरफ बढ़ेगा इस समय रूस का लूना 25 भी चंद्रयान 3 को इस स्पेस रेस में टक्कर देने जा रहा है और इसकी 23 अगस्त को चांद की सतय पर लैंडिंग की प्लैनिक है इसी कारण इसरू की मुश्कले और भी बढ़ गई है क्योंकि अगर लूना 25 चंद्रयान 3 से पहले चांद के साउथ पोल पर सौफ्ट लैंडिंग करता है तो ये हमारे चंद्रयान का रास्ता काट सकता है और चंद्रयान 3 से टकरा भी सकता है क्योंकि अगर दोनों स्पेस क्राफ्ट ने एक ही जगा लैंडिंग की तो कोई clash हो सकता है इसी वज़ा से इसरो ने समय से पहले landing करने के लिए plan B बनाया है अब इसरो ने plan B में पहले से कुछ changes किये हैं जिसमें इसरो ने तीन orbits छोड़ दिये हैं चंदरियान तीन अब तीन orbits में चकर नहीं लगाएगा इन orbits में चकर लगाने में चंदरियान को तीन से चार दिन लगने वाले थी ऐसा करने से अब तीन से चार दिन का समय बच जाएगा साथ ही अब इसरो अपने सबसे एहम पड़ा पर पहुँच गया है यह plan B चंदरियान तीन के लिए पहले से भी ज्यादा खतरनाक होने वाला है क्योंकि main plan को हटा कर जब भी किसी दूसरे plan B को अपनाया जाता है तो निश्चित ही वो plan A से मुश्किल ही होता है और इसे किसी भी emergency में लागू किया जाता है इस पर इसरो ने अपना काम शुरू कर दिया है और इसमें इसरो ने जिस technology का यूज किया है उसे देखकर पूरी दुनिया हैरान है इससे रूस भी परिशान हो गया है अब 800 किलोमेटर से लेंडिंग के दौरान चंदरयान 3 की स्पीड थोड़ी सी भी इदर उदर होती है तो ये spacecraft crash हो सकता है क्योंकि 800 किलोमेटर की उचाई से वर्टिकल लेंडिंग सबसे मुश्किल काम है आई तक ऐसा किसी भी ग्रेय या चान पर किसी देश ने नहीं किया है वर्टिकल लेंडिंग के समय कमान देते समय कंट्रोल बहुत कम होता है अगर इस दोरान चंदरयान दाएं जब आएं जुक जाता है तो वर्टिकल लेंडिंग होनी बहुत मुश्किल है लेकिन इसरो ने इसका भी हल डून लिया है इसरो का कहना है कि वो 800 किलोमीटर से वर्टिकल लेंडिंग कर रही है लेकिन चंदरयान 3 के 100 किलोमीटर की कक्षा में जाने से पहले ही इसे एक बार फिर रोक देंगे यानि के 800 किलोमीटर से लेकर 100 किलोमीटर तक वर्टिकल लेंडिंग होगी और फिर इसे रोक दिया जाएगा और चंदरियान को फिर से और्बिट करवाया जाएगा ऐसा इस्रो को इसलिए करना बढ़ रहा है कि रूस का लूना 25 बहुत ही तेजी से चान की दरफ बढ़ रहा है और उसने प्रिथवी के दो और्बिट्स स्किप कर दिये हैं और प्रिथवी से कई लाख किलोमीटर दूर पहुँच गया है इसी तरह लूना 25 चान के और्बिट को भी स्किप करेगा जिससे लूना 25 बहुत जल्द चान पर लैंडिंग कर सकता है इसी लिए इसरो ने लूना 25 से पहले पहुँचने के लिए वर्टिकल लैंडिंग को चुना है जिससे चंदरियान समय से पहले पहुँच जाएगा और 100 किलोमीटर की दूरी से चान पर लैंड करने में उसे केबल एक घंटे का समय लगेगा इसरो का कहना है कि अगर रूस का लूना 25 चान पर पहुँच भी जाता है तो हम उसे खीक एक घंटा पहले लैंडिंग करने में काम्याब हो जाएंगे 100 किलोमीटर की कक्षा में चंदरियान 3 से 4 और्बिट करेगा जिससे इसरो को चान की जगह बिलकुल करीब से देखने से जहां की कई जानकारिया मिल जाएंगी इसलिए यहां पर 3 से 4 और्बिट किये जाएंगे अगर लूना 25 अपने तया समय से पहले लैंडिंग की कोशिश करता है तो इसरो चंदरियान 3 को भी 100 किलोमीटर की कक्षा से भी वर्टिकल लैंडिंग करवाएगी वर्टिकल लैंडिंग का मतलब जिससे सीधी खड़ी चड़ाई होती है यानि के आसमान से गोल-गोल कर घूम कर आने की वजाए सीधे चान पर आना यानि के बिना किसी और्बिट के सीधा जमीन पर उतर जाना लेकिन यह बहुत ही खतरनाक होता है क्योंकि दुनिया में कई देश तो 12-15 किलोमीटर से भी वर्टिकल लैंडिंग के सक्षम नहीं है वही इसरो 800 किलोमीटर से 100 किलोमीटर तक सीधे वर्टिकल लैंडिंग करवाएगा इसलिए अगला समय इसरो के लिए बहुत ही टेंशन वाला है यहां इसरो एक-एक कदम सोच समझ कर जालेगा इस टेकनलोजी को लेकर इसरो ने अब तक पूरी दुनिया को कुछ नहीं बताया था लेकिन इतना जरूर कहा था कि अगर चंदर्यान के सभी सेंसर फेल हो जाती है और चंदर्यान का संपर्क तूट जाता है तब भी चंदर्यान चांद पर सफ़ता पूर्वक लेंड कर सकता है यह सुनकर पूरी दुनिया में खलबली मच गई थी कि ऐसा कैसे हो सकता है अब सबसे बड़ी मुसीबत यह है कि लेंडिंग वाली जगह की कुछ दूरी पर ही एक बड़ा क्रेटर बना हुआ है यह क्रेटर कई बार 50 से 100 फीट की गहराई तक के भी होते है ऐसा होने पर यह मेशन की लेंडिंग को काफी नुकसान पहुचा सकते है अब इस रो का कहना है कि अगर लूना 25 चंदर्यान से पहले लेंडिंग की कोशिश करता है तो वो इस से पहले ही चंदर्यान 3 की लेंडिंग करवा देंगे और अब लूना 25 हमारा मुकावला नहीं कर पाएगा तो क्या आप भी यही सोचते हैं कि चांद के साउथ पोल पर सबसे पहले उतर कर इसरो और भारत पूरी दुनिया में अपना डंका बजाएं तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताईएगा वीडियो में दी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइप, शेयर और चैनल को सबस्क्राइब करें धन्यवाद